जी के इंजन जो कि तेजस में लगने हैं उस पर हल्का हल्का डिले करता है। अरे पंद्रह दिन में आया भाई साहब, बीस दिन में आया भाई साहब, तीस दिन में आया।
फ्रांस जो है उसने न्यूक्लियर सबमरीन्स के हवाले से फुल सपोर्ट दी है, जेट इंजन्स, अंडर वाटर ड्रोन्स वो कह रहे हैं कि हम इंडिया को देंगे। क्यों?
मोदी सरकार में फ्रांस के साथ भारत की दोस्ती एक नए लेवल पर पहुंच रही है। अब ताजी खबर यह है कि Bharat France strategic defence partnership, इस पार्टनरशिप में एक और भी बहुत बड़ा कदम उठाया जाने वाला है, जिसमें इमैनुअल मैक्रों सरकार भारत के साथ परमाणु हमलावर पनडुब्बियों यानी न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स के निर्माण पर भारत के साथ चर्चा, डिस्कशन और सपोर्ट करने के लिए भी तैयार है।
हमने बात करी थी ना एमसीए के बारे में, फिफ्थ जनरेशन फाइटर्स, उसका इंजन दे रहा है फ्रांस आपको और complete transfer of technology. United Nation Security Council का परमानेंट मेंबर है, आपको पता है कि वो एटॉमिक पावर है, आपको पता है कि उसकी nuclear technology among the best.
अभी दो दिन पहले जब आपको ये पता चला होगा कि अमेरिका के अंदर जो न्यूयॉर्क की एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है उसने narendra modi के आने से पहले इंडिया के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोभाल, उनके जो कोर्ट समन्स जो हैं वो निकाले।
फ्रांस और इंडिया स्ट्रेटेजिक डिफेंस पार्टनरशिप के लिए तैयार हैं। ये एक ऐसा स्ट्रेटेजिक डिफेंस पार्टनरशिप है जिसके अंदर फ्रांस की तरफ से इंडिया को मदद दी जाएगी, फैसिलिटेट किया जाएगा, सपोर्ट किया जाएगा for the construction of nuclear attack submarines.
सो एक बड़े पैमाने पे दोनों मुल्कों के बायलैटरल कोऑपरेशन जो है वो मौजूद हैं और जो नज़र भी आते हैं और पता चलता है कि भाई ये इस तरह की चीज़ जो है वो आ, है।
फ्रांस कह रहा है सॉवरेन राइट हो
हेलो जय हिंद दोस्तों, sp news 91 में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आपने क्लिप में देखा, फ्रांस के साथ में रिश्ते जो है दिन प्रतिदिन बेहतर होते जा रहे हैं, बल्कि बेहतर क्या पहले से ही बेहतर हैं, क्योंकि मोदी जी कभी भी कहीं भी बिगाड़ कर नहीं रखते और जहां पर भी जाते हैं अपनी एक अलग ही छाप छोड़ कर आते हैं। मैं आपको बता दूं कि फ्रांस ने इंडिया को सपोर्ट किया है डिफेंस क्षेत्र में और फ्रांस बोल रहा है कि आप न्यूक्लियर सबमरीन बनाएं, हम आपके फुल सपोर्ट में हैं। यानी कि अब फ्रांस के साथ मिलकर के फ्रांस हमें सबमरीन देगा और फ्रांस के साथ मिलकर के एक ये जो डिफेंस डील हुई है, इससे pakistan की जो मीडिया है, pakistan की जो आवाम है, कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा दुख में है, क्योंकि pakistan दिन प्रतिदिन डूबता हुआ डूबता जा रहा है। उसके वहाँ पर आवाम को उसकी आटा नहीं मिल रहा है, आटे की लाइनों में लोगों को लगना पड़ता है। बड़ी-बड़ी कंपनियां जो वहाँ पर थी वो सब वहाँ से उठ करके भारत आ रही हैं, तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़र्क pakistan में देखने को मिल रहा है। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
hundred percent TOT including hot engine sections. तो सारा का सारा पकड़ के तिजोरी की चाबी दे दी, बोला भाई साहब आप भाई हो, हमारे दोस्त हो, ले जाओ। हाँ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होंगे, डील होगी, भारत इसका मोटा पैसा देगा, लेकिन ये टेक्नोलॉजी ना सिर्फ पैसे से नहीं आती, ये टेक्नोलॉजी सिर्फ पैसे से नहीं आती भाई। पैसा तो बहुत देशों के पास है, किन किन को दिया है।
नॉट ओनली मनी, इसमें रिलेशनशिप ऑल्सो काउंट्स, इसमें जियोपॉलिटिक्स ऑल्सो काउंट्स। तो ये हमें देखना पड़ा पहली चीज। दूसरी चीज, साफरान ने बोला है कि इंडियंस को हम ट्रेन करेंगे एडवांस मेटलर्जी में और assist India in upgrading this fighter jet engine for newer version of AMCA, जो कि मैं आपको बता चुका हूं। और ये सॉवरेन प्रॉपर्टी ऑफ इंडिया होगा, ये भी मैं आपको बता चुका हूं कि यानी कि इंडिया थर्ड कंट्रीज को बिना फ्रांस से पूछे एक्सपोर्ट कर सकती है, ये भी बता चुका हूं। अब डोवाल साहब और मैक्रॉन की जो मीटिंग है वो मैक्रॉन को मिलेंगे जो फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं, और brief French president on India's efforts to end the Ukraine conflict. Macron has been totally supportive of India's efforts to engage with the Russians to end the war. अब देखिए ना, इसमें भी दो चीजें हैं। फ्रांस समझता है कि भारत क्या करना चाह रहा है, अमेरिका अमेरिका ये सब लोग चू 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 चू, इनका ये शॉर्ट साइटेड देश है। भारत क्यों मिला पुतिन से जाके? फ्रांस समझता है कि तुम पुतिन से नहीं मिलोगे लड़ाई खत्म नहीं होगी। लड़ाई शुरू किसने करी? पुतिन ने ना। जेलेंस्की ने शुरू नहीं करी, पुतिन ने शुरू करी है। जिसने लड़ाई शुरू करी है, जो यूक्रेन के अंदर घुस गया है, तुम कह रहे हो मुझसे बात ही नहीं करेंगे। ओ भाई, तुम्हें बात करनी पड़ेगी उससे, उससे बात नहीं करोगे लड़ाई कहां से खत्म होगी? यह बात फ्रांस समझता है। तो फ्रांस ने बोला डन, हम आपको पूरी तरीके से सपोर्ट करते हैं। दोस्तों, इसके अलावा फ्रांस और इंडिया ऑलरेडी कोलैबोरेट कर रहे हैं। एक और बहुत, अ, जिसको कहते हैं इंपॉर्टेंट मामले में यह है future conflicts as space. Space के मामले में हम लोग, अ, वो कर रहे हैं। डोवाल साहब एक लेटर साइन कर चुके हैं, letter of intent on military satellites with French defence minister Sebastien Lecornu. ये जब रिपब्लिक डे में आए थे मैक्रॉन साहब फ्रांस के प्रेसिडेंट, तब डोवाल साहब ने इन चिट्ठी पर साइन कर दिया था। France has also offered full spectrum autonomous systems to India in air, surface and under water domain, जिससे कि भारत का ISR, intelligence surveillance and reconnaissance, ये बूस्टअप होगा। मैं कागज से इसलिए पढ़ रहा हूं क्योंकि कोई चूक ना हो जाए मुझसे। बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है दोस्तों, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट खबर है। और यहां पर डोवाल साहब ने अचानक सब लोग पूछ रहे थे यार मोदी जी अमेरिका में हैं, डोवाल साहब, डोवाल साहब यहां पे गेम कर गए पीछे। और ये ऐसी चीज है कि अगले 30-40 साल तक भारत को सपोर्ट करेगी, ऐसा गेम है साहब। एएमसीए का इंजन यार, can you imagine, nuclear attack submarines. ये अलग डायमेंशन का कोऑपरेशन हो रहा है फ्रांस और भारत के बीच में, अलग डायमेंशन का है बिल्कुल। यहां पे अमेरिका को लगा कि यार थोड़ा सा गड़बड़ मामला हो रहा है, ठीक है, वो तो खालिस्तानियों को नचवा रहे थे वहां पे। ये देखिए वीडियो छोटा सा, खालिस्तानी नीचे नाच रहे हैं मोदी जी के होटल के सामने। 8-10 अपनी ऊबर टैक्सी पार्क करके आए, कहीं कोने पे अपने ट्रक व्रक पार्क करके आए, दिहाड़ी छोड़ के अपनी, और यहाँ पे झंडा लहरा रहे हैं। 8-10 से ज्यादा नहीं, आप देख सकते हैं वीडियो में।
एनीवे, वहाँ पे अमेरिका को लगा कि यार हमें भी कुछ करना चाहिए, क्योंकि मोटा मामला तो बिल्कुल अलग हो गया। और उसने देखिए जीई इंजन्स देगा भारत को, नहीं दिए, मार्च में आने थे, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर हो गया, अब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर कब आएँगे? यहाँ पे फ्रांस ने बोला कि ले जाओ, आज की तारीख में ले जाओ, पूरी टेक्नोलॉजी ले जाओ, और सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं बनाएँगे आपके साथ, भारत के अंदर बनाएँगे, आत्मनिर्भर भारत के तहत बनाएँगे, और भारत को किसी और को देना है वो भी दे दो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी और जो बाइडेन के बीच में बातचीत हुई, जो प्रेडेटर ड्रोन्स हैं जनरल एटॉमिक्स के, उनके ऊपर बात हुई। अब ये भी लोग कह रहे हैं कि उसका एक हिस्सा भारत में बनेगा। भारत ने बोला कि देखो यार, इतना मोटा पैसा दे रहे हैं तुम्हें, तो कुछ ना कुछ तो तुम्हें आत्मनिर्भर करवाना पड़ेगा, इसमें कुछ पार्ट 10, 20, 30, 40, 50% जो भी है वो इंडिया में बनेगा। और खबर ऐसी आ रही है कि जनरल एटॉमिक्स मान गया, और यहां पे semiconductor chips with military applications इसकी बात हो रही है। और यह बात चल रही है कि बॉस ये फैक्ट्री बनेगी कलकत्ता में, semiconductor chips with military applications Bharat America को भी सप्लाई करेगा और बनेगा भारत में। यह भी एक बहुत बड़ी डील है दोस्तों। लेकिन मुझे ये एक्चुअली देखिए, फ्रांस कह रहा था हम साफरान के इंजन देंगे, तो बहुत पहले की बात है, आज की बात नहीं है। लेकिन उन्होंने ऐसे इंजन दे दिए जो फिफ्थ जनरेशन फाइटर में भी फिट हो जाएँगे। न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स की बात कर रहे हैं, अंडर वाटर ड्रोन्स की बात कर रहे हैं साहब, बहुत बड़ी डील है। मुझे ऐसा लग रहा है कि लोग अब ये समझ चुके हैं, और ये एहसास आज से नहीं काफी टाइम पहले से था।
ये चीज महसूस कर रहा है कि इंडिया जो है वो अमेरिका के बहुत करीब तो है, लेकिन अमेरिकन फ्रांस इंडिया को पुश कर रहे हैं। किस चीज़ पे पुश कर रहे हैं? वो जो पन्नू का इंसिडेंट था। अब हो ये रहा है कि जो जिसे कहते हैं ना कि अमेरिका के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं जैक सुलिवन और भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोभाल साहब, इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया था इस चीज़ में, पर्टिकुलरली जो नेशनल सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव में। अगर आप देखें कि जो उस वक़्त डिस्कशंस हो रही थी कि किस तरह हमने जो हाई टेक प्रोडक्ट्स हैं उस पर कैसे फोकस करना है under the initiative on critical and emerging technologies, इसके ऊपर वो कह रहे थे हमने फोकस करना है। दैट वाज बेसिकली एक ये चीज़ थी, ये एक पॉइंट था जिसको मैं समझता हूँ कि उन्होंने उन्होंने ये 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 देखा इसको और महसूस किया, और वो चाहते थे कि ये जो है ये दुनिया के सामने जाए और इसको एनालाइज किया जाए कि क्या होने वाला है। अब अगर मैं आपको ये बताऊं कि जो क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं, इसमें फ्रांस तो ज़ाहिर बात है उस तरह लंबे चौड़ा कोई सपोर्ट नहीं दे सकता, उसकी लिमिटेशंस हैं। लेकिन फ्रांस ने एक चीज़ महसूस की कि इंडिया जो है उसको समहाउ अमेरिकन जो है they are punishing India on what, on Pannu thing. So इसीलिए उनके अब ये एक फेयरवेल मीटिंग है बाइडन साहब की और मोदी साहब की, और इस फेयरवेल मीटिंग के ऊपर आपने जो अमेरिका के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उसने उसके नोटिस जो है वो निकाल दिए हैं, समन कर दिए हैं। तो ये दुख तो होता है कि ये क्या कर रहे हैं। अब अजीत डोवल जो है वो एक आपको पता है कि फ्रांस के एक डिप्लोमेटिक एडवाइज़र हैं एमनुअल बॉन, उनके साथ मुलाकात करने फ्रांस जा रहे हैं और मोदी साहब अमेरिकन्स को ये बता रहे हैं कि भैया ये जो आप लोग फ्रांस जा रहे हो, या मोदी साहब उनको ये बता रहे हैं कि ये जो आप करने जा रहे हो इसमें एक चीज़ को जहन में रखें, और वो क्या चीज़ जहन में रखें कि हम अगर आप हमें ज़्यादा तंग करेंगे, आप हमें ज़्यादा पुश करेंगे, तो आप इस चीज़ को जहन में रखिएगा कि हमारे पास और भी ऑप्शंस मौजूद हैं। और वो कौन सी ऑप्शंस मौजूद हैं? उन ऑप्शन में फ्रांस सरे फहरिस्त है। वो कहते हैं हम फ्रांस के पास चले जाएंगे। और वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं हम आपको न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स की कंस्ट्रक्शन में पूरी सपोर्ट देंगे, हंड्रेड परसेंट टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेंगे, ठीक है जी, और एयरक्राफ्ट इंजन हों।